Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life आज कल सब लोग घर पे हैं तो मेरी ही तरह आपको भी फरमाईशें आ रही होंगी कुछ तीखा, चटपटा, कुछ अलग बनाने की क्योंकि सभी को street food खाई काफी दिन भी हो चुके हैं तो चलिए थोड़ी से extra minute लगा के अपनों की ये विश भी पूरी कर देते हैं आज ये चार street foods बना के अपनी family को खिला चुकी हों अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो अब बारी आपकी है तो चलिए देख लेते हैं पहली recipe which is delicious पापड़ी चाट पापड़ी बनाने के साथ मुझे वड़ास की नाने हैं तो वड़ा बनाने के लिए दो तरह की डाल ली है एक है दूली मॉंग की डाल और एक उड़द की डाल दोनों को आपने पूरी रात भर भीगो देना है आधा आधा कफ लिया है मैंने आप चाहें तो कोई भी एक डाल का इस्तिमाल भी कर सकते हैं तो पूरी रात भीगोने के बाद या फिर चार से पांच घंटे तक तो आपको भीगोना ही पड़ेगा जब ये फूल जाएगी तो इसको हमने ग्राइंड करना है याद रखें ज़ादा पानी इसमें आड़ ना करें अगर ज़रूरत पड़े तो एक तो चम्मच आप आड़ कर सकते हैं अधरब़ इसे ड्राइ ही ग्राइन करने की कोशिश करें तो मूँ की दल को grind करने के बाद आप मैंने उड़त की दल को भी grind कर लिया है और इसका paste ready हो गया है अब बारी आती है इसको अच्छे से whisk करने की ये procedure आपका बहुत ही ज़रूरी है दस मिनट तक आपको इसको अच्छे से mix करना है जब तक की दाल full के light ना हो जाए अगर आप मैंने मैदा और one fourth cup लिया है सूजी अब इसमें डाला है थोड़ा सा salt और साथी डाला है जीरा आप अजवायन भी यूज़ कर सकते हैं और दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर oil डाला है मोयन के लिए इन चीजों को अच्छे से mix करना है फ्लार को तेल के साथ दबाके mix करे उसके बाद हलका हलका पानी डालके इसको हम गूंद लेंगे जैसे हम नॉर्मल आटा गूंते हैं वैसे इसको गूंदना है पर ख्याल रहे कि यह आटा आपका बहुत ज़दा हाट नहीं होना चाहिए और नहीं बहुत ज़दा soft तो medium soft आटा हमें पापड़ी के लिए चाहि एक लिटर पानी में मैंने 250 ग्राम्स इमली डाली है मुझे इमली सीर्स के साथ मिली थी अगर आपको बिना सीर्स के मिल जाए तो बहुत अच्छा इससे सीर्स को अलग करने में लगने वाला टाइम भी बच जाएगा दस से बारा मिनट इमली को अच्छे से बॉइल होने द दो बच ईैरिस को सकते अब इसके सारे में नीकाल दिया है बॉइसको हम ग्राइंट करेंगे और इसको फिल्टर कर लेगे तक इसका सारा गजा ये कि विल्टर करने के बाद बहुती क्लीन पल प हमारे पास बच जाता है अब इसका तड़का रेडी करेंग, सबसे पहले आला है और इसके बाद ही और जीरा डाल दिया है इसके बाद डालदेंगे यह पल 15-20 वनिट हम इसको इसको अच्छे से बॉयल करेंगे थोड़ा सा पानी मैंने इसमें पानी देर यह boil होगा तो इसका पानी भी सूख जाएगा इस में डाल दिया है थोड़ा सा गुड और गैनिक गुड मैंने इसमे आड़ किया है इसके बार डालेंगे मसाला पाउडर सौंफ का पाउडर डाला है मैंने यहां पर जीरा पाउडर डाला है साथी डाल दिया है सॉल्ट वाइट और साथी डाला तोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट जिसे टेस्ट काफी अच्छा आता है गरम साला पड़ो डाला है रेड चिली पड़ो डाला है और डाला है ब्लैक पेपर थोड़ी से मैं इसमें शुगर भी डाल रही हूं तक चटनी बहुत खटी ना हो जाए मसाले सारे जाल दिये हैं आप 15-20 मिनट इसे अच्छे से पकने दें कोई फ्लेवर कम लगे तो आप बाब में भी डाल सकते हैं और जब तक चटनी रेडी हो रही है तब तक हम दोग पापडियां रेडी कर लेते हैं जो मैंने डो रेडी किया था उसके दो पार्स मैंने कर लिये हैं द केलन की हल्प से आप इसको हलका सा प्रेस करें तो इस तरह की पापड़ी आपके पैस रेडी हो जाएगी देखिए बहुत थिक भी नहीं है बहुत थिन भी नहीं है तो इस तरह से मैं सारी पापडियों को एक साथ बेल के साइड रखती जाओंगी और उसके बाद फोक की हल सबसे आपको इसमें होल करने हैं ताकि यह फूले नहीं क्योंकि जो पापड़ी फूले लगेगी वो क्रिस्पी नहीं बनेगी तो बीस मिनट के बाद आप देख सकते हैं चटनी भी तयार हो गई है पानी कितना सूख चुका है और काफी थिक हो गई है तो इतनी ही थिक चटन होने दें तब तक हम फ्राय कर लेते हैं वड़ा और पापड़ियां तेल घरम हो चुका है थोड़ा पानी लगाना है हाथों में उसके बाद जिसकर हम पॉक्च्चे रह जाएंगे दो बार आपको इने फ्राय करना है तो एक बार हल्का फ्राय होने के बाद इसको निकाल ल जब सारे वढ्राज एक और और फ्राय चीज से वम इनको फ्राइक नहीं चीज़ भलागे मिदा कि दो फिर फिर इनको फॉर्ज झाल है उसके बाद स्कूल और एक बातर में पानी डालना है और सारे वअच्य च्छानल विसमेहे beb कर देंगे थनको Pract scene पर फिर से से शेयर करना बनता थे तो आप तो乐ने करने पूदरटा कहली हैं जो पॉछ। शोर्म में। साथ में अद्रख लसन में से कोई भी चीज आप डाल सकते हैं तोड़ा लशन डाला है मैंने हरी मिश डाल दी है साथ ही डाला है तोड़ा सा आम चूर और साल्ट साथ ही डाल देंगे तोड़ा सा पानी और विठान कर लेगे just में प्यास इसको भी एक बार ग्राइंड कर लेंगे और चटनी रेडी हो जाएगी वड़ास को पानी में डिप की होई 15-20 मिनिट हो चुके हैं तो बस इसको हलका हलका प्रेस करके मैं निकालती जा रही हूँ तो आपने देखा कितनी परफेक्ट और क्रिस्पी पाप्णियां रेडी हुई हैं तो कोई भी प्रेट रेडी करने से पहले जितनी पाप्णियां आपको उसके लिए चाहिए उसे इमली की चटनी में डिप कर दें और उसके बाद प्रेट लगाएं प्रेट में रखें हैं तीन वडाज और इसमें अचैजन以 की ग्रीन चटनी की दाल में चणी चाटनी आपको आपकी में डिप की हुई पाप्णिया के आलो इस चाठ प्रेशे हैं आपकी ची Mini की डाल सकते हैं तो बस आपकी पापड़ी चार्ट रेडी है सेकिंड रेस्पी है चना टिक की चार्ट जिसकी खुश्बू से आप खुद को रोक नहीं पाते हैं उसके लिए मैं चाहिए होंगे बॉइल आलू तो मैंने लिए हैं आपे पांच बॉइल आलू थोड़ा सा कटा हुआ जिना डाला है कटा हुआ धनिया डाला है अदरिक डाला है और हरी मिर्ज वाइट ना जिना जीरा पोडर जार जिली ब्स इसके बाद थोड़ा सा दम लगाके आलू को मैश कर लें ताकी सारे मसाले भी इसमें अच्छे से मिक्स हो मिला, कि इसका एक डो रेडी बाद हाथों पर थोड़ा सा OIL लगाएंगी और इसकी टिककींऑ बनाते जाएंगे जब तक आप टिक्कियां रेडी कर रहे हैं तब तक आप तेल रखते हैं गरब होने के लिए तो आप इसको तवे के उपर बना सकते हैं या फर किसी पैन में बना सकते हैं तो पैन में खोड़ा सा extra oil डाल के इसको बना रही हूँ ताकि इसकी sides भी अच्छे से पक जाएं तो street food कोई भी हो, काफी heavy होते हैं तो आप इसे किसी meal की form में यूज़ करें ना कि snacks की form में इनको खाने के बाद अगर next meal आप काफी सारा salad खाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी इससे कि ये आपको easily digest भी हो जाएंगे और उतना हाम भी नहीं करेंगे लेकिन exercise करना कभी मत भूलिए आलू की टिक्की रेडी हो गई है बस इसे निकाल लेते हैं हम paper towel पे इन टिक्की को आप दही या चक्नी के साथ वैसे भी खा सकते हैं लेकिन अगर आप चना टिक्की चाट खाएंगे तो और भी tasty लगेगी तो एक pan में थोड़ा सा मैंने डाला है oil और साथी डाला है बड़ी लाइची दाल चीनी चोटी लाइची और दू लॉंग डाले है पाउडर आमचूर पाउडर गरम मसाला पाउडर और साथी डालेंगे चना मसाला पाउडर तो इन सब चीजों को अच्छे से मिलाना है और at least 10-12 मिनाट तक इसको अच्छे से भूनने देना है चाहें थोड़ा सा पानी भी इसमें आड़ कर लें ताकि ये सूखे नहीं टेस्टी बनेंगी आपकी चना टिक की चाट बस तसली से तड़के को अच्छे से भूनने दें और उसके बाद इसमें आड़ करेंगे बॉयल के हुए चना जो कि मैं अल्रडी बॉयल ककी रखती हूँ थोड़ा सा पानी डालके इसको कवर कर देंगे और 7-8 मिनाट तक अच इसके बाद चना डाल दिये हैं थोड़ा सा दहीं डाल देंगे साथी डाल देंगे इमली की चटनी और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें ग्रीन चटनी चटनी आपने टेस्ट की कॉर्डिंगली डाल सकते हैं साथी डाल देंगे जीरा पाउडर और चाट मसाला पाउडर प्यास डाल देंगे बारी बारी कटा हुआ और साथी डाल देंगे इसमें सेव, तो लीजे आपकी चना टिकी चाट रेडी है, तो चलिए बढ़ते हैं अगली रेसिपी की तरफ, which is मैगी चीज रोल, सबसे पहले मैगी बनाएंगे, जो सबको बनाने आती भी है, तो एक कडा है, थोड़ा सा स्ट्रीट फूड में ब्लैक सॉल्ट का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, साथी एक पैकेट आटा मैगी का डाला है, आप कोई भी मैगी ले सकते हैं, थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी बिल्कुल कम डालेंगे, क्योंकि हमें सूपी मैगी नहीं बनान है, साथी पनी के स्लाइसिस डाल दिये है, थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, यानि कि ब्लैक सॉल्ट डाला है, रेड चिली पाउडर डाला है, थोड़ा सा विनिगर भी डाल दिया है, बस इनको दो से तीन मिनट ही पकाना है, जादा नहीं पकाना है, तो जब तक पनी और शिम मेंतार साथ डाला है हाफ टीजपून सौल्ट और एक पिंच डाला है मैंने बेकिंग पावडर का एक टीपल स्पून डाल दिया है आयल का बस इसका भी हमने डोर एडि कर लेना है नॉर्मल जैसे हम चपाती केलिए डोर डूर एडि करते हैं वैसा ही इसका डोर एडि करना है आप चाहें तो इसके लिए regular चपाती का use भी कर सकते हैं लेकिन roll में बच्चे टॉटिया जादा पसंद करते हैं वहाँ पे different तरह के rolls ready की जाते हैं टॉटिया सेम होता है बाकि filling आप कोई भी अपने बच्चों के taste के accordingly बना सकते हैं नॉर्मल जो चपाती हम बनाते हैं उसका size काफी छोटा होता है लेकिन जो roll के लिए चपाती आपको बनानी है वो size में थोड़ी बड़ी होनी चाहिए और साथी पतली भी होनी चाहिए इस तरह के rolls को बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है बलकि बहुत ही easy है तो दोनों तरफ से आपको चपाती को सेक लेना है आप बटर लगा सकते हैं होमेर बटर भी लगा सकते हैं या फिर कोई flavor बटर आपके पास है तो वो भी लगा सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पे garlic बटर लगा रही हूँ दोनों तरफ से बटर लगाते हुए इनको अच्छे से सेक लें और उसके बाद हम ready करेंगे roll जिसके लिए रोटी पे सबसे पहले मैंने एक चमच mayo डाला है और उसके बाद डाल दी है sweet chili sauce आप चाहे तो tomato ketchup का use भी कर सकते हैं इसको रोटी के ओपर अच्छे से फैला देना है और उसके बाद इसके ओपर डालेंगे हम chaat masala फिर डाल देंगे हम maggie की filling और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें capsicum और पनीर की filling देन हम डाल देंगे इस पे cheese आप यहाँ पे slice cheese यूज़ कर सकते हैं processed cheese या फिर mozzarella cheese कोई भी cheese जो आपके पास हो आप यूज़ कर सकते हैं तो लीजिए maggie cheese roll ready है I swear आपके बचे बहुत पसंद करेंगे तो एक बार उन्हें बना के जरूर खिलाइएगा तो चलिए देख लेते हैं fourth and last recipe dry manchurian manchurian बनाने के लिए पत्ता गोबी का यूस्तों मैं करे रही हूं साथ ही मैं एक गाजर भी डाल रही हूं करके आप चाहें तो अकेली पत्ता गोबी के साथ भी manchurian बना सकते हैं लेकिन इसका juice हमें निकालना पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत जादा पानी होता है especially गाजर में बहुत पानी होता है अगर हम पानी नहीं निकालते हैं तो जब हम इनको fry करेंगे तो यह फट भी सकते हैं तो इसलिए इसका पानी निकालना ज़रूरी है लेकिन इस पानी को waste ना करें आप इस पानी को पी सकते हैं यह आपके पास half a glass of juice रिली हो गया है पता गोबी और गाजर के mixture में डालेंगे थोड़ा सा salt, red chili powder, jeera powder, साथी डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन और गरम मसाला इन सब चीज़ों को बहुत ही अच्छी से mix कर लेना है उसके बाद इसमें डालेंगे दो चमच के around corn flour और साथी डालेंगे दो चमच मैता और बस इसका एक dough ready कर लेंगे तो सबजियों का extra पानी हमने निकाल दिया है, साथी इसमें डाल दिया है corn flour और मैता तो इनके फटनें के अब कोई chances नहीं है अब छोटे छोटे बाल्स जैसे भी आब राना चाहें तो उनको बनाके side रखते जाएं और उसके बाद हम तेद गरम करेंगे और इंको fry कर लेंगे तेल गरम होना चाहिए लेकिन इतना गरम नहीं होना चाहिए कि डालते ही बाल्स ब्राउन हो जाएं और वैसे भी हमें इन्हें low medium flame पे fry करना है ताकि ये अंदर से भी अच्छे से पक जाए तो लीजिए सबी manchurian wall fry हो चुके हैं इनको हम side रखतेंगे और उसके बाद रेड़ी करेंगे इसका तड़का तो एक कड़ाही में थोड़ा सा oil डाला है और उसके बाद इसमें डाल दिया है बहुत सारा garlic क्योंकि garlic इसका main ingredient है उसके बाद इसमें डालेंगे हम हरा प्याज अधरक डालेंगे बारी कटा हूँ साथी डाल दिया हरी मिर्च उसके बाद इसमें डालेंगे हम salt black pepper powder इन सब चीजों को अच्छे से हम mix कर लेंगे और इसके बाद साथी इसमें डाल देंगे कटी हुई शिम्ला मिर्च शिम्ला मिर्च को ज़ादा पकाने की ज़रूत नहीं है साथी इसमें डाल देंगे सारी sauces सबसे पहले मैं डाली है इसमें tomato ketchup साथी डाल दिया है red chili paste आप चाहें तो red chili sauce भी use कर सकते हैं और इसके बाद इसमें डाल देंगे soya sauce साथी एक चमच के रॉन मैंने इसमें vinegar डाल दिया है यानि कि सिर्का थोड़ा सा पानी डालेंगे और चल तो dry manchurian के लिए यही चीज हमें चाहिए होती है उसके बाद हम इसमें डाल देंगे manchurian balls और gravy को manchurian balls के साथ अच्छे से हम coach कर देंगे साथी garnish के लिए दोबारा फिर से डाल देंगे हरा प्यास तो लेजिए yummy dry manchurian ready है हमने तो enjoy कर लिया अब आप भी enjoy करें और मैं मिलती हों आपसे next video में till then bye bye take care and stay healthy